गोविन्द हम आधिपुर्ष्ण तमा आम भज्यामि ए गोविन्द आधिपुरुष्ण नारायन हम आपका भजन करते हैं यह अनंत ब्रह्मा को देख करके यह चत्रमु की ब्रह्मा की हालत तो बेकार हो गई गवरा उठे और गड़ड़ान लगे और मूर्चित होगे मूर्चित होगे भगवान स्री कृष्ण के चरणों में गिर गए भगवान ने सभी ब्रह्मा की भगवान अस्तुति की ब्रह्मा को जाने का आदेश दिया कोई नहीं है इस समय ब्रह्मा जी मूर्चित पढ़े हैं चरणों में चत्रमुकी ब्रह्मा बगवान ने कहा ब्रह्मा जी उठो ब्रह्मा जी गोहुश आया और उठे हाथ जोड़े गिरगराते कापते हुए यह क्या यह जो मैंने अभी देखा ये बिभिन ब्रह्मा और हजार लाग करोड़ों मुखों वाले ये क्या सत्त है भगवार ये मेरी आखों का ब्रह्म है ये भी मुझे बतला दीजिए ये सत्त है ब्रह्मा ब्रह्मा जी ये सत्त है ये परम सत्त है ये बहुतिक सरष्टी में बड़े-बड़े ब्रह्मांड है जापर मुझे ब्रह्माओं की आवशक्ता होती है सरष्टी करता चौरा सिला की योनियों को रचने वाला ब्रह्मा ये ब्रह्मांड जिसमें आप रह रहें सबसे छोटा ब्रह्मांड है इसमें मुझे चत्रमुकी ब्रह्मा की आवशक्ता पड़ती है आप है बाकी और भी ब्रह्मान्ड है जांके मुझे हजार मुक्वाला लाक मुक्वाला और दस लाक मुक्वाला और एक करोर मुक्वाला भी ब्रह्मा चाहिए यह बिस्तार वाले ब्रह्मान्ड है तो आप इसमें इतना शोक मत करिये मैंने पुछवाया दुआरपाल से वो ठीक ही पुछवाया कि कौन से ब्रह्मा है क्या चत्र मुकी या सो मुकी या अजार मुकी तो आप इतने आग बवुला हो गए तो यह ब्रह्मा जी ने बहुत पश्चाताप किया गड़गड़ाए प्रार्तना की कि मुझे मेरा अपराद महान अपराद क्षमा कर दो एक अपराद मैंने आपका जब किया था जवाप पांच वर्ष की अवस्ता में बच्छों के बच्छी चराने जाती थे बन के अंदर बिरंदावन में तब मैं आपके बच्छी और ग्वालों को चुरा के ले गया था एक अपराद तो मैंने वो किया था और ये और एक महान अपराद कर बैठ हमें मुझे ख्षमा कर दो और मुझे क्यों ब्रह्मा के पद पर बिठाया है वो रजगुनी पद है मुझे तो कोई कही चोटे मोटे घर में या परत्वी लोग पर जनम दे दो ब्रज के अंदर जनम दे दो कुछ नीच परिवार में भी जनम दे दो मैं आपका भजन करूँगा मैं आपसे अलग हो गया हूँ मुझे ब्रह्मा का पद भी नहीं चाहिए भगवान तो सब की इच्छाएं पूर्ण करते हैं ऐसे ब्रह्मा जी की इच्छाएं पूर्ण की है उन्होंने वो अगली कथा आगे जाती है लेकिन भगवान ने कहा कि ये कल्पादो विशर जाय में हो तो ये बारबार सर्ष्टी होती है प्रला होती है ब्रम्य जोती है अनंत बैकुंट जगत है परमधाम मेरा धाम नेतद भास्यते सूरियों ने शशांको मैं इनमें नहीं हूँ मैं आलग हूँ इनसे यह सब मेरी रचना है फिर भी मैं इससे आलग हूँ मैं सब प्राणी मात्र के इरदे में हूँ फिर भी मैं उनके अंदर नहीं हूँ परमात्मा सरुप से मेरे अंश एक्सपेंशन पार्टली इंकार्निशन बिश्णू शिर्दक्षाई बिश्णू सब प्राणी मात्र के इरदे में है मैं फिर भी अलग हूँ मेरी योग शक्ती तो देख अर्जुन मेरा योगम एश्वर्यम योग का एश्वर्ये तो देख अर्जुन अवजारंती माम मूड़ा मानुसिं तनुम आशित्तं परम्भावम एजानंतो मंभूत महेश्वरम ये मुर्ख लोग नहीं जानते कि ये मेरा जो शरीर है ये लगता तो मनुष जैसा है कि मैं मनुष जैसे शरीर में रहता हूँ जैसा शरीर मैं मनुष है मैंने मनुष को भी ऐसा शरीर दिया जो मेरा खुद का शरीर है फिर भी ये लोग मुझसे नफरत करते हैं मुझे नकारते हैं कि मुझे नहीं जाननी की कोशिश करते हैं इतनी मूर्चा में जीवन जीते हैं अवजानंती माम मूढा मानुसें तनुना सिर्टम क्यों क्योंकि मैं मनुष्य जैसे शरीर में मैं भी रहता हूं परमभाव मैं मेरी सुपरीम कॅंशनेेश कोई सशार में जिसकी बावना परमभावना ओप फ्य में सुपरीम कॉंशनेश या consciousness लोग तो consciousness में भी नहीं है unconscious जीवन जी रहे है मूर्चा में जीवन जी रहे है फिर supreme consciousness कैसे हो सकते है super consciousness भी नहीं है super conscious में भी परमात्मा बिश्नु आते है शिर्दक्षाई विश्नु गर्बदक्षाई विश्नु माहा विश्नु ब्रह्मा जी ने अस्तुति की है भगवान की यचक्षोर एस सविता सकल ग्रहनम राजा समस्त सुर्मूर तीर अशेश तेज़ यश्य आज्या ध्रमती संभित काल चक्रो गोविंदमादि पुर्सम् तमाहाम भयामी यह चक्षोर एस यह यूनिवर्सल भगवान का विराथ सरूप है यह औरिजिनल सरूप नहीं है मानुसम सरीर नहीं है ब्यक्तिकत रूप नहीं है यह यूनिवर्सल फाउव है भगवान की क्योंकि इसके अंदर भी तो भगवान बिश्नु बैठे है जैसे आपका शरीर है उसके अंदर आप खुद बैठे है आपके आत्मा के अंदर भी परमात्मा है यह भी भगवान का ही चेत्र है यहां भी भगवान है तो पर यूनिवर्स के अंदर भी भगवान है यूनिवर्सल फॉर्म भगवान कहती है कि जो सूरिया है ये मेरा एक नेत्र है इस विराक रूप के अंदर इस सूरिये के सामने सारे देवता लोग सुर्मूर्तीर अशिष कतेज़ाय। देवता लोग भी फीके पड़ जाते हैं चंद्र तारे सब फीके पड़ जाते हैं ये सारे ग्रह ब्रस्पति शनी बुध बुध मंगल इत्यहदी सब ठीके पढ़ जाते हैं निस्तेज हो जाते हैं यह मेरा एक नेत्र मात्र है युनिवेर्सल फॉर्म में ऐसे अनंत युनिवेर्सल शरीर है भगवान की विराठ स्वरूप इनमा अनंत चक्षू है भगवान की भगवान कहते हैं कि यह ब्रह्मा जी अस्तृत्य करते हैं कि हे गोविंद आपके ये विराप सरुप के चक्षू सूर्य के सामने ही सारे देवता फीके पड़ जाते हैं सारे घ्रै नक्षत्र फीके पड़ जाते हैं यह चक्षूर एस सविता सकल ग्रहमं राजा समस्त सारे राजा ब्रह्मा अंडों की सब फी के पढ़ जाते हैं राजा समस्त सुरमूर्तीर अशेश्ट तेजव यश्याज्या भ्रह्मती संबृत काल चक्रो और इसमें वास कर रहे हैं भगवान विश्व के आज्या से सारा काल चक्र घुम रहा है सारा युनिवर्स भूम रहा है सुचारू रूप से हम जिन्दा है हमारा प्लानेट जिन्दा है उनकी इच्छा से संबृत सर्वेंट की तरह कार्य कर रहा है सारा ब्रह्मा अपनी इस्थिती में रह करके यचक्षोर एस सविता सकल ग्रेनम राजा समस्त सुर मूरतीर अशेश ते जाओ यश आज्या भ्रमती संबृत कला चक्रो गोविन्द माधि पुर्शं तम आहाम भयामि हे गोविन्द हम आपके हस्तुति करते हैं आपको बसते हैं ब्रह्मा कह रहे हैं अवजानंती मामम उढ़ा मानुसिं तनु महासिर्तम परंभावं नहीं जानतों परंभावं परंभावं अजारं तों नहीं जानतें मेरी सुप्रीम कॉंशियसनेस को मेरी परंभावना को ये मूर्ख लोग ये मूर्चित लोग ये अग्यानी लोग नहीं जानतें कि मैं कौन हूँ मैं भी मनुश्य जैसे शरीर में रहता हूँ दो ही सुन्दर मेरे हाथ हैं दो पैर हैं दो नेतर हैं सीज़ पर मोर्मू कुट है हातों में मुर्ली है जिस मैक्सिकन लोग मुर्ली बजाते हैं और भी अनेक मुर्ली बजाते हैं उनके हाथ में भी मुर्ली है उनके भी हाथों में दस उंगलिया हैं पाओं में दस उंगलिया हैं सेम डिक्टो कौपी मनुश्य का शरीर है उनका अपनी शरीर के जैसा ही ये मनुश्य को शरीर दिया खुश हो करके ये चौरा सिलाख यौनियों में हो करके निकल रहे हैं अब इनको एक मेरा जासा इस शरीर में प्रदान करूँ तो मुर्क लोग इस बात को नहीं पैचानते हैं और कहते हैं कि अरे ये कोई राजा के पुत्र होगा या कोई योगी पुरुष होगा हम क्यों पूजा करें हम क्यों उनका नाम जब करें आए चले गए कितने आए हैं कितने चले गए राम on हुआ कृष्ण वार ब्लराभ ये सब राजाओं के बेटे रहे होंगे या कोई मान पुरुश रहे होंगे अच्छे काम किये होंगे ये बगवान कृष्ण के वाक्यों को मूर्ख लोग नहीं जानते कि बगवान क्या कह रहे है और बहुत से कहेंगे कि नहीं वो निराकार है बहुत से नहीं तुम निराकार का बजन करो तुम देवताओं का बजन पूजन करो वो मना नहीं कर रहे तुम बूत पैटों का पूजन करो भगवान मना नहीं कर रहे लिए भगवान के वानी को भी तलवार लेकि आट देने वाले मूर खलो, तयार है फिर कहते हैं कि हमने गीता पे भाश लिखा है गीता की हमने commentary दी हैं हम philosopher है हम degree holder है कितने खिताब हमने जीते हैं हम बिद्वाने शास्त्रारत शास्त्रों की हम enlightened है हज्जारोला को हमारी शिष्ष है अब हम गीता पर commentary लिखेंगे गुरुजी की commentary जूटे गुरुओं की आडम बरियों की मूर्खों की मूर्चितों की ऐसे लोगों की वैक्षाओं की वैलू नहीं बल्कि पॉर्जन हो गीता के अंदर भवान ने कितने सरल लिर्दे से सभी बात कही हैं हम सब से अर्जुन के मात्यम से कि मूर्चित लोग मेरी परम भावना को नहीं पहचानते मैं परमेश्वर हूँ परम भावना परमेश्वर के पास होती है और परमेश्वर से मिलना है तो उस भक्त को भी शुद्दतम भावना पर जाना पड़ता है तब कहीं मिल पाता है परमधाम में जाने वाले की भावना भी परम होनी चाहिए इतना उंचा लेबन होना चाहिए तब वहां पहुच पाता है बगवान के इस्तार को तो कोई नहीं ले सकता लिए बगवान के चर्णों में तो बैठ सकता है बगवान को आलिंगन तो कर सकता है बहुआन से बारतालbak तो कर सकता है बहुआन को जल अरपण तो कर सकता है कर सकता है ने मूर्चित लोग कैसे करेंगे वो तो जानती ही नहीं अपने आपको भी कि हम कौन है अपने आपको जान जाए है तुझे शेथनि माप रूजिन कहा कि जीवरों स्वरूप है नित्ट कृष्ण दास यह जीव का स्वरूप नित्ट कृष्ण का दास बने रहने में इसका यह असली स्वरूप है और हम देखते हैं अपने रूप को सीशे में कि हम यह है बड़े रूप वान है ऐसे हमारी मूचे हैं ऐसी दाडिया हैं चोड़े कान हैं ये रूप नहीं है आपका आप सोचें कि हमारा रूप है नहीं, ये तो शरीर का रूप है आप शरीर नहीं है आप आत्मा है आपका सरूप तो सच्चिदा उंद है और सदेव कृष्ण का दास बना रहना आपका स्वरूप है इससे अन्यता नहीं फिर बड़ी-बड़ी डिग्रिया लो फ्लोसपर वनो या मनो वएज्ञानी वनो इससे भगवान को समझ में नहीं आते है नहीं उनके शास्त्रों पर सरदा होनी चाहिए उनकी वाणी मीं सरदा होनी चाहिए यह बागुद गीता एज इट इस पांच जार तीन सो अर्श पहले भगवान की मुखारविन से निकली वो आज चली आ रही है यह इस लोग जैसे थे वैसे के वैसे हैं एक शब्द भी इदर से उदर हो नहीं सकता करक्ष है क्योंकि कंठस्त है हजजारों लाखों बगवान की भक्तों की कंठस्त है इसमें चेंज़ें नहीं कर सकता कोई गड़बर नहीं कर सकता बदमाशामी यह जी टिज़ बगवान की वानी है? बगवान कह रहे हैं कि अवजाननती माम मूधा मानुसिं तनूं आशिर्तम परंभावन अजाननतो ममभूत महेश्वरम मेरा ये श्री विग्रह शरीर जिसमें मैं द्वापर में भी था ये महाईश्वर का शरीर है ये भौतिक शरीर नहीं है बगवायन स्री कृष्ण ये शोदा के आंगन में थे ये द्वार का दीश थे तो उनका शरीर हमारा जैसा नहीं था लगता तो हमारा जैसा था मनुष्य का शरीर जैसा लिए उनका शरीव ग्रह हमेशा इस प्रीच्वल होता है आध्यात्मिक होता है इसलिए वो सदेव 16 वर्ष के ही अवस्था में नजर आते थे द्वार के बाल लिलाएं भी करी वो शरीर के अंदर तो बड़े क्वालिटी जैसे गुण है वो तो किसी भी रूप में रूप बना ले हो शरीर आध्यात्मिक शरीर हो इस प्रीच्वल बाड़ी पस ब्लड बॉंस का नहीं है लिए लगता है ऐसा है यह हमारे जैसा ही है नंदेवकी के पुत्र बने नंद के घर पलते हैं वेदों के रिशियों ने कृष्णा बताए है वो ही शाम सुन्दल का नहीं आख कहाए गोविंद तेरी जै जै गोपाल तेरी जै जै हे बागे भी हारी नंद लाल तेरी जै जै गोविंद तेरी जै जै गोपाल तेरी जै जै अव्यानन्ती माम मूढा मानुशिम तनु मासृतम परमभावम अजानंतो महमभूत महेश्वरम इस प्रकार से भगवान नी अरजन को कहा कि ये मुर्चित लोग मुझे नहीं पहचानते क्योंकि मैं इनके जैसे इस शरीर में मनुष्छ जैसे शरीर में ही रहता हूँ मेरा शरीर मेरा औरिजनल रूप ग्वाले का है और मनुष्छ का शरीर है ये भगवान का स्पीच्छ और शरीर है और परम रूप वान है उनके रूप से किसी का रूप नहीं मिलता है उनके नेत्रों से किसी के नेत्र नहीं मिलते है उनके रंग से भी किसी का रंग, उनके शरीर के अंग, प्रतंग और रंग, ये बड़े अदूद है इसलिए उनको यहाँ भी दौपर में भी, जो कोई भी देखता था, वो मोहित हो जाता था भक्ती भावना से, इर्शा जलन से देखते थे, वो उनके विरोधी हो जाते थे, जरासंद, शिशुपाल, दंत्वक्र, कंस, इत्याद, जिन्होंने उनकी रूप के दर्शन की हैं, वो बड़े भागिशा लिए हैं, उनका जनम सफल हो गया, उनके धाम किवास ही बन गए, चाहे वो युदिश्टिन महराज हो, यहां तक भी दुरियोधन का भी कल्यान हो गया, वो भी बन गया,